Hello friend, welcome to technical education Hindi. जैसा कि हम सभी जानते हैं, chandrayaan 3 की लॉन्चिंग की जा चुकी है। बीते चौदह जुलाई को इंडियन स्पेस एजेंसी, जिसे हम इसरो के कहते हैं, दोपहर दो बज के पैंतीस मिनट पर इसकी आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसका प्रक्षेपण किया जा चुका है। इसके प्रक्षेपण को लेके हम सब भारतीय काफ़ी ज़्यादा उत्साहित हैं और इसके साथ साथ कहीं ना कहीं हम सबके मन में कुछ सवाल हैं जो कि हमें कुछ न कुछ परेशान करते हैं। Because जैसा कि चंद्रयान टू की लॉन्चिंग के साथ हुआ था, वहाँ पे जो विक्रम लैंडर जो था वो एक तरीके से सफलतापूर्वक लैंडिंग नहीं हो, हो पाने से हम सब मायूस भी हुए थे। वो क्षण हम सबको काफ़ी ज़्यादा भावुक करने वाला था। वैसे ही इस जो chandrayaan 3 है इसको लॉन्चिंग से रिलेटेड भी कुछ न कुछ सवाल हम सबके माइंड में हैं। जैसा कि कुछ सवाल इस तरीके से हैं कि जो chandrayaan 3 है उसको पहुंचने में चंद्रमा पर वो चालीस से बयालीस दिन का टाइम ड्यूरेशन क्यों लग रहा है। अदर जो कंट्रीज़ हैं अमेरिका, रसिया, चाइना, इन सबको केवल चार दिन में ही वो अर्थ से moon तक पहुंच गए थे। तो ऐसा क्या है कि हमारा chandrayaan 3 को इतना ज़्यादा टाइम ड्यूरेशन क्यों लगता है? तो ये ये सवाल हो गया। उसके साथ साथ ये भी सवाल है कि जो हमारा chandrayaan 3 है उसको अर्थ के चारों तरफ घुमा के और फिर उसको moon के चारों तरफ घुमा के फिर लैंडिंग कराई जाएगी, ऐसा क्यों है? हम सीधे अर्थ से moon पे क्यों लैंडिंग नहीं करा सकते? तो इस तरीके से कई सारे सवाल हैं जिनकी जिनको हम इस वीडियो में एकदम ब्रीफली एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। साथ ही हमें आशा है कि अगर आप ये पूरे वीडियो में बने रहते हैं, पूरा वीडियो देखते हैं, तो इसके बाद इन सवालों को जवाब आप बेहतर तरीके से जान पाएंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसमें जो हमारा फर्स्ट पॉइंट आता है लॉन्च व्हीकल परफॉर्मेंस। तो हमारा जो लॉन्च व्हीकल परफॉर्मेंस है वो हमारा अर्थ से moon तक पहुंचने के लिए जो टाइम ड्यूरेशन लगता है उस पर काफ़ी हद तक डिपेंड करता है। अगर हमारा लॉन्च व्हीकल परफॉर्मेंस, जिससे हम chandrayaan 3 की लॉन्चिंग कराते हैं, उसकी परफॉर्मेंस क्या है, कैपेसिटी क्या है, ये काफ़ी कुछ हद तक इस पे डिपेंड करता है। Because जितना ज़्यादा काफ़ी हाई स्पीड में अगर लॉन्चिंग होगी, काफ़ी हाई एनर्जी लेवल होगा उसका, तो हमारा अर्थ से moon तक पहुंचने में जो टाइम ड्यूरेशन है वो काफ़ी कम लगेगा। अब अगर हम ट्रेजेक्टरी और ऑर्बिटल मैकेनिक्स की बात करें तो जो हमारा chandrayaan 3 है वो एक तरीके से जो हमारा अर्थ है उसके सराउंडिंग चारों तरफ कई चक्कर लगाएगा, उसके बाद फिर वो जो हमारा moon है उसके तरफ मूव करेगा और फिर जो moon का सराउंडिंग एनवायरनमेंट है उसके ऑर्बिटल हैं उनमें रोटेशन करने के बाद धीरे धीरे उसकी सॉफ्ट लैंडिंग कराई जाएगी। तो अगर जबकि अदर जो कंट्रीज़ हैं अमेरिका और रसिया, जिन्होंने अभी moon मिशन कंप्लीट किए हैं, उन्होंने अर्थ से सीधे क्या है moon की जो पहुंचने के लिए डायरेक्ट वहां पे उन्होंने ये प्रोसेस अपनाया था। जबकि हमारा यान इस तरीके से जो हमारा अर्थ है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं फिगर में, अर्थ के चारों तरफ जो इसका ऑर्बिट है इस पे कई चक्कर लगाए, उसके बाद जो moon के ऑर्बिट में कई चक्कर लगाने के बाद सॉफ्ट लैंडिंग कराने की कोशिश करेगा। तो ऐसा क्या है, तो यहाँ पे जो हमारा इसरो है उसने काफ़ी कुछ अपनी टेक्नोलॉजी का यूज़ किया और काफ़ी कुछ एफिशिएंट वे में चीज़ों को किया, जिससे हम अपने मिशन को काफ़ी इकोनॉमिक बना सकें, उसके खर्चे को, उसके बजट को कम कर सकें। इसके लिए उन्होंने कई सारी चीज़ों को इम्प्लीमेंट किया। जस्ट लाइक उन्होंने ऐसा किया कि जो हमारा रॉकेट है वो एक्चुअली क्या है, काफ़ी कम पावरफुल है, दूसरे को रॉकेट से कंपेयर करें तो उससे नियर अबाउट थर्टी परसेंट ही पावरफुल है, और जो हमारे अदर कंट्रीज़ के रॉकेट हैं वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। पावरफुल बनाने के लिए हमें क्या है कि उसमें जो फ्यूल की क्वांटिटी है उसको काफ़ी हद तक बढ़ाना होता है, जो ऑक्सीडेशन जो कंपाउंड है उनको भी काफ़ी हद तक बढ़ाना होता है, जिससे उसमें काफ़ी ज़्यादा खर्च आ जाता है। तो जो इसरो ने जो एक तरीके से हम देसी लैंग्वेज में कहें तो जुगाड़ टेक्नोलॉजी का यूज़ किया। उन्होंने ऐसा किया कि जो हमारा अर्थ है वो उस पर क्या ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन फोर्स होता है, जैसा कि आप देखते हैं। तो जैसे हम अर्थ जो हमारा मूवमेंट होता है वो अर्थ की जो रोटेशन की स्पीड होती है वो नियर अबाउट सोलह सौ पचास किलोमीटर पर आवर की, मतलब इतनी काफ़ी तेज़ी से स्पीड से हमारा अर्थ घूमता है। तो अगर इस पे जो अर्थ पे अगर हम हैं तो it means हम भी घूम रहे हैं, तो जो हमारा रॉकेट है वो भी इस स्पीड से घूम रहा होगा। तो उसी मोमेंटम का फ़ायदा उठा के अब क्या है, अर्थ जो हमारा रॉकेट है उसको अर्थ के सराउंडिंग कई बार घुमाया जाता है, जिससे उस मोमेंटम की हेल्प से उसमें कम फ्यूल की क्वांटिटी खर्च होती है। और धीरे धीरे हम क्या करते हैं, उसने प्रोपल्शन सिस्टम को कई स्टेज में ऑन करते हैं और इस तरीके से हम इसका जो प्रोजेक्टरी पाथ है वो बढ़ाते जाते हैं। और फिर फाइनली हम जब अर्थ के जो हमारा moon है उसके पास पहुंचते हैं तो फिर moon के जो हमारा इन्वायरमेंट है, जो उसकी ऑर्बिट है उसमें इंटर करते हैं और फिर moon का भी जो ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन फोर्स है उसका भी फ़ायदा उठाते हैं और हम धीरे धीरे moon का जो ऑर्बिटल है उसमें धीरे धीरे प्रोपल्शन सिस्टम को ऑफ करते करते उसकी सॉफ्ट लैंडिंग कराने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा फ्यूल कंजप्शन है वो अदर कंट्रीज़ के कंपैरिजन काफ़ी कम लगता है। तो इस वजह से जो हम ओवरऑल हमारा जो बजट है वो फ्रेंडली बजट में हम मिशन को परफॉर्म करना चाहते हैं, क्योंकि हमारे पास लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, कम बजट है, बट हमें क्या है, लक्ष्य को पाना है। तो इस तरीके से जो इसरो ने काफ़ी बेहतर काम किया और इससे हमें इसरो से सीख भी मिलती है कि सीमित संसाधन होने के बावजूद भी अपने लक्ष्य को कैसे पाया जा सकता है।
अब नेक्स्ट हमारा जो ये पॉइंट आता है मिशन ऑब्जेक्टिव। तो मिशन ऑब्जेक्टिव भी काफ़ी हद तक डिपेंड करता है कि जो हमारा मिशन का ऑब्जेक्टिव क्या है, गोल क्या है, हम कितने दिन में करना चाह रहे हैं। तो ये भी हमारी जो इन्फ्लुएंस करता है ट्रेजेक्टरी ड्यूरेशन को, trajectory and duration. Basically trajectory क्या है, ट्रेजेक्टरी वो पाथ है जिस जिस पाथ को हमारा रॉकेट उसको फॉलो करता है। ड्यूरेशन it mean जितना टाइम अर्थ से moon पर पहुंचने में लगता है। तो जो अगर हमारा मिशन शॉर्ट मिशन है तो हमें क्या है, जो ज़्यादा एडवांस प्रोपल्सन सिस्टम यूज़ करना होगा तभी हम अर्थ से moon तक पहुंच सकते हैं। तो काफ़ी पावरफुल जो प्रोपल्सन सिस्टम यूज़ करना होगा तभी ये चीज़ पॉसिबल है। अगर पावरफुल प्रोपल्सन सिस्टम यूज़ किया जाएगा तो जो हमारा जो पूरा सिस्टम है वो पूरे जो भी हमारी इन्वायरमेंट की जो एक तरीके से कहें इन्वायरमेंट का अर्थ है, एटमॉस्फेयर का फ्रिक्शन है, ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन फोर्स है, उसको क्या ओवरकम करते हुए सीधे हमारा moon पे इंटर करेगा, कोई भी उसके सराउंडिंग रोटेशन नहीं कराएगा अगर हमारा जो प्रोपल्सन सिस्टम है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल यूज़ किया गया है। बट हम इस मिशन में क्या है, कम पावरफुल प्रोपल्सन सिस्टम यूज़ करके भी मिशन को पूरा कर रहे हैं। नेक्स्ट uh, पॉइंट हम बात करें बजट एंड डिज़ाइन कंस्ट्रेंट की, तो जो हमारा जो डिफरेंट स्पेस एजेंसीज होती हैं, जस्ट लाइक अमेरिका की नासा है, रसिया की और चाइना की, इनकी जो स्पेस एजेंसीज हैं वो काफ़ी डिफरेंट हैं, इनकी जो बजट है वो भी डिफरेंट है और उसके साथ साथ जो इनकी टेक्निकल कैपेबिलिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। तो इस वजह से जो हमारा ओवरऑल जो मिशन का जो टाइम ड्यूरेशन है वो काफ़ी हद तक इस पर डिपेंड करता है। अगर हमारे पास बजट अच्छा है तो हम क्या है, कम बजट में काफ़ी पावरफुल प्रोपल्सन सिस्टम यूज़ करके हम अर्थ से moon तक कम समय में पहुंच सकते हैं। बट हमारे पास इतना ज़्यादा एलोकेटेड बजट नहीं है कुछ, इस वजह से हम लिमिटेड बजट में अपने मिशन को पूरा करना चाहते हैं। तो इस चीज़ में हम काफ़ी हद तक सक्सेस भी हुई हैं कि कम पैसे में सेम टारगेट को अचीव किया जाए। अब अगर नेक्स्ट टेक्नोलॉजी और प्रोपल्सन सिस्टम की बात करें तो जो हमारे इसरो है या फिर अदर जो कंट्रीज़ हैं रसिया, अमेरिका, चाइना की, जो उनमें जो टेक्नोलॉजी है वो काफ़ी ज़्यादा एडवांस है इन कंपेयर टू हमारी कंट्री। तो वहाँ पे ये चीज़ें भी मैटर करती हैं कि जो किस कंट्री की कितनी टेक्नोलॉजी है, कौन सा कंट्री अपने जो प्रोपल्सन सिस्टम हो रही है वो कितने पावर का यूज़ कर रही है। तो ये सारी चीज़ें भी मैटर करती हैं कि जो हमारा moon मिशन है वो अर्थ से कितना टाइम लगाएगा चंद्रमा तक पहुंचने में। तो इस तरीके से इस वीडियो में हमने ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें समझने की कोशिश करी। I think आप लोग इस चीज़ को बेहतर तरीके से समझ पाए होंगे। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों को शेयर करें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो जल्दी ही मिलते हैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के साथ। तब तक be happy and good bye.